तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS live learning में और मैं हूं रमेश सिंह। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Facebook messenger की और जानेंगे Messenger की story privacy को अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल करने के बारे में। Messenger पर आप अपनी स्टोरी अपलोड ज़रूर करते होंगे, आपकी स्टोरी कौन-कौन देख सकता है और कौन-कौन नहीं, इस तरह की तमाम settings और इसके अलावा भी कुछ अदर settings के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों Facebook messenger की story privacy को कस्टमाइज करने के लिए इस तरह से आपको Messenger ऐप ओपन करके टॉप लेफ्ट कॉर्नर में ये थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही कुछ अलग अलग ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस इनमें आपको टॉप साइड में ये सेटिंग गियर आइकन पर क्लिक करना है, जिसके बाद Messenger की सभी अलग अलग settings आपके सामने आ जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर आपको प्रीफरेंसेस सेक्शन में प्राइवेसी एंड सेफ्टी के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही Messenger की प्राइवेसी को कस्टमाइज करने के अलग अलग ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस यहाँ पर आपको बॉटम साइड में स्टोरी कंट्रोल्स के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद Messenger की स्टोरी पर प्राइवेसी सेट करने के अलग अलग ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर by default public option selected रहता है, जिससे कि जब भी आप Messenger पर अपनी स्टोरी अपलोड करते हैं उसे पब्लिकली कोई भी यूजर देख सकता है। फेसबुक पर और Messenger पर कोई भी आपकी स्टोरी को ईजिली देख सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके फ्रेंड्स के अलावा कोई भी आपकी स्टोरी को ना देख पाए तो यहाँ पर फ्रेंड्स ओनली ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए, जिसके बाद आपके फेसबुक फ्रेंड्स के अलावा कोई भी आपकी स्टोरी को नहीं देख पाएगा। इसके अलावा दोस्तों आप अपने कुछ स्पेसिफिक फ्रेंड्स को ही अपनी स्टोरी को दिखा सकते हैं और बाकी सभी से हाइड कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको कस्टम ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपकी फेसबुक फ्रेंड लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो गाइस यहाँ से आपको वन बाय वन करके उन सभी फ्रेंड्स को सेलेक्ट कर लेना है जिनके अलावा आप अपनी स्टोरी किसी को भी शो नहीं करना चाहते हैं। फ्रेंड सेलेक्ट करने के बाद अब आपको इस सेटिंग को सेव करने के लिए टॉप राइट कॉर्नर में अप्लाई ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा तो इसमें आपको ओके ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये सेटिंग सेव हो जाएगी और कस्टम ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद सिर्फ आपके सेलेक्टेड फ्रेंड्स ही आपकी स्टोरी को देख पाएंगे, इनके अलावा किसी को भी आपकी स्टोरी शो नहीं होगी। अब जैसे कि दोस्तों आप जानते होंगे, Messenger पर किसी भी फ्रेंड की स्टोरी पर लॉन्ग प्रेस करके हम उस फ्रेंड की स्टोरी को म्यूट कर सकते हैं, जिसके बाद उस फ्रेंड की स्टोरी अपडेट हमें शो नहीं होता है। ऐसे में जितने भी फ्रेंड्स की स्टोरी को आपने हाइड किया होगा उन्हें आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर स्टोरीज you have muted option पर क्लिक करके आपको वो सभी अकाउंट शो हो जाएंगे जिन्हें आपने म्यूट किया होगा। और इनमें से अगर आप किसी अकाउंट को वापस अनम्यूट करना चाहते हैं तो उसके सामने अनम्यूट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा, जिसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा तो इसमें शो ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना, जिसके बाद ये अकाउंट वापस अनम्यूट हो जाएगा और फिर से इस अकाउंट की स्टोरीज आपको शो होना स्टार्ट हो जाएंगी।
इसके बाद यहाँ पर आर्काइव स्टोरीज का ऑप्शन दिया गया है, जिसे अगर आप इस तरह से इनेबल रखते हैं तो 24 घंटों के बाद आपकी स्टोरी ऑटो डिसअपियर होने के बाद आर्काइव सेक्शन में सेव हो जाएगी, जिसे आप कभी भी व्यू स्टोरी आर्काइव के इस ऑप्शन पर क्लिक करके देख सकते हैं। यहाँ पर आप अपनी सभी आर्काइव्ड स्टोरीज को देख सकते हैं, लेकिन अगर आप आर्काइव स्टोरीज के इस ऑप्शन को डिसेबल कर देंगे तो इसके बाद आप अपनी किसी भी डिसअपियर्ड स्टोरीज को एक्सेस नहीं कर पाएंगे, इसलिए इस ऑप्शन को ऑन ही रहने दीजिए। फाइनली दोस्तों यहाँ पर लास्ट ऑप्शन दिया गया है न्यू स्टोरीज नोटिफिकेशन डॉट्स। ये ऑप्शन भी बाय डिफॉल्ट इनेबल रहता है, जिससे कि आपको बॉटम राइट कॉर्नर में स्टोरी टैब पर न्यू स्टोरीज अपडेट का ग्रीन नोटिफिकेशन डॉट दिखाई देता है, जिससे कि आपको पता लग जाता है कि आपके किसी फ्रेंड ने अपनी न्यू स्टोरी अपलोड की है, जिस पर क्लिक करके आप न्यू स्टोरी अपडेट्स को देख सकते हैं। लेकिन अगर आप इस ऑप्शन को डिसेबल कर देंगे तो स्टोरी टैब में आपको नोटिफिकेशन डॉट दिखाई देना बंद हो जाएगा और आपको बाहर से पता नहीं लग पाएगा कि किसी फ्रेंड ने अपनी स्टोरी अपलोड की है या नहीं। इसलिए अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं तो इस ऑप्शन को ऑन ही रहने दीजिए। यहाँ पर जो भी चेंजेस आप करेंगे उसे सेव करने के लिए टॉप राइट कॉर्नर में आपको सेव ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा, तो इसमें सेव ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस सेटिंग को सेव कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स Messenger पर आप अपनी story privacy को कस्टमाइज कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।